हाँ ये बात तो है, मुझे लगता है ये टैलेंट कालू कौवे के पास है और वो चोर भी हैं, तो शायद उन्होंने ही चोरी किए हों।
हाँ हाँ, मुझे भी यही लगता है। चलो आओ हम उनके घर पर नजर रखते हैं।
ठीक है, चलो हम उनके घर पर नजर रखते हैं।
फिर दोनों दोस्त कालू के घर के पास जाकर बैठ जाते हैं। देखो देखो, अगर इन्होंने चोरी की होगी ना तो ये शाम को यहाँ से भागने की कोशिश ज़रूर करेंगे।
हाँ हाँ, देखते हैं ये भागते हैं या नहीं, और अगर इन्होंने चोरी की हुई ना तो अच्छी तरह मारना इनको।
हाँ हाँ, मैं मारूंगा, इन्होंने मेरे ऊपर झूठा इल्ज़ाम जो लगवाया है। फिर दोनों दोस्त वहाँ पर बैठकर कालू और गोरी के बाहर निकलने का इंतज़ार करने लग जाते हैं। कालू कालू, हमने इतने सारे पैसे चोरी तो कर लिए हैं, लेकिन अब इनको छुपाएंगे कहाँ पर?
तुम अपने घर ले जाओ ना, ये सारे के सारे पैसे तुम अपने घर ले जाओ, मैं भी तुम्हारे पीछे पीछे आ जाऊंगा। और अगर सेनापति या बादशाह के किसी भी सिपाही ने हमारे घर की की तलाशी लेने की कोशिश की तो यहाँ पर कुछ होगा ही नहीं और हम आराम से ये घर छोड़कर चले जाएंगे।
हाँ हाँ, बात तो ठीक है, ऐसा ही करते हैं। मैं निकलती हूँ बाहर, तुम पीछे पीछे आ जाना। जैसे ही गोरी घर से बाहर निकलती है तो तोता और कबूतर उसको निकलता हुआ देख लेते हैं। वो उसके पीछे जाते हैं। वहाँ पर कालू भी आ जाता है। तोता और कबूतर गोरी और कालू को रंगे हाथ पकड़ लेते हैं।
हाँ भाई, बताओ इस थैली में क्या है, क्या लेकर जा रहे हो यहाँ से? आ, कुछ भी नहीं है, बल्कि इसमें तो थोड़ा सा खाना है। हम गोरी की तरफ जा रहे हैं ना, इसलिए ये थोड़ा सा खाना लेकर आए थे हम। सच में इसके अंदर खाना है? ये लग तो टूनी की पोटली रही है जिसके अंदर उसके पैसे होते हैं।
नहीं नहीं, ये तो हमारी है। तुम्हें कैसे पता ये टूनी की है? ये तो हमने ही खरीदी है, और वैसे भी ये मेरी माँ ने दी थी मुझे।
एक बात बताओ, ये तुम लोगों ने खरीदी है या तुम्हारी माँ ने दी है? आ, ये गौरी की माँ ने दी थी, इसलिए हम इसके अंदर खाना डालकर उधर ही लेकर जा रहे हैं।
वाह, बड़ी अच्छी बात है, हमें चेक तो करवाओ ज़रा। फिर कबूतर पोटली छीन कर चेक करता है तो देखता है उसके अंदर तो टूनी के पैसे होते हैं। अच्छा, ये खाना है तुम्हारे लिए, मुझे तो ये पैसे नज़र आ रहे हैं, तुम इसको खाना कहते हो? आ, पैसे? ये पैसे कहाँ से आ गए? हम तो खाना लेकर आ रहे थे ना कालू।
मुझे नहीं पता ये कहाँ से आ गए। मैं बताता हूँ कहाँ से आ गए। एक तो चोरी करते हो और दूसरा इल्ज़ाम भी मेरे ऊपर लगवा देते हो। तुम्हें तो मैं अब बताऊंगा।
फिर तोता कालू को अच्छी तरह से पीटता है। ले मजा ले, झूठा इल्ज़ाम लगवाता है मुझ पर।
तोता उसको अच्छी तरह से पीट कर साइड पे बैठ जाता है।
एक तो ये मुझे पोटली वापस करो और दूसरा अपनी सज़ा बताओ, क्या लोगे तुम
दोनों? हमें माफ़ कर दो, हम दोबारा कभी भी चोरी नहीं करेंगे और तुम ये पैसे भी ले जाओ, ये टूनी को वापस कर देना, उसको बताना नहीं हमने चोरी किए थे।
अच्छा ना बताऊं, और जो तुम लोग मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगवा के जा रहे थे उसका क्या? अम, हमें माफ़ कर दो ना, हम दोबारा कभी भी ऐसा नहीं करेंगे। ठीक है, पहली और आखिरी दफ़ा माफ़ कर रहा हूँ, दोबारा ऐसा कुछ हुआ ना तुम दोनों नहीं बचोगे मुझसे।
फिर तोता पोटली लेकर टूनी के पास चला जाता है और टूनी को पैसे दे देता है। तोते, अब मैं आपका कैसे शुक्रिया अदा करूं? आपने मेरी पूरी उम्र की मेहनत की कमाई लाकर दी है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
इसमें शुक्रिया की क्या बात, ये तो मेरा फ़र्ज़ था ना, और वैसे भी मुझ पर इल्ज़ाम लगा हुआ था तो मुझे उसको तो हटाने की कोशिश करनी ही थी ना।
मुझे समझ आ गई है कि हमें किसी पर भी बिना देखे इल्ज़ाम नहीं लगाना चाहिए, तो आप मुझे माफ़ कर दीजिए।
ठीक है, मुझे पता है तुम बहुत अच्छी हो, इसलिए मैं तुम्हें माफ़ कर देता हूँ, लेकिन अगली बार याद रखना किसी पर बिला वजह इल्ज़ाम नहीं लगाते।
जंगल में ranochidiya अपने पति बंटी के साथ एक छोटे से घर में रहती थी। अरे बंटी, देखो सारा खाना खत्म हो गया है, अब हम क्या खाएंगे? मुझे लगता है तुम्हें कोई काम कर लेना चाहिए। हाँ हाँ रानो, तुम बिल्कुल ठीक कहती हो, लेकिन जहाँ पर भी जाता हूँ सब लोग मुझे काम देने से इनकार कर देते हैं। बंटी, अगर खाना ना मिला तो हमारा तो गुजारा हो जाएगा, लेकिन हम अपने बच्चों का क्या करेंगे? उनसे भूख बर्दाश्त नहीं होगी। क्या बात कर रही हो रानो, मुझे मालूम है और मैं कोशिश करूँगा हम सबका खाना पूरा हो सके। बस इतना कहने के बाद बंटी जंगल की तरफ रवाना हो जाता है। अब मुझे कोई ना कोई काम तो करना पड़ेगा, वरना मेरे बच्चे भूखे रह जाएंगे। और रानो का भी क्या कसूर है, उसे भी तो खाना खाना होगा ना। अरे सारी बोरियां खाली हो गई हैं, लगता है आज रात को सारा खाना खत्म हो जाएगा। मम्मा जल्दी से खाना दे दो, देखो हम इंतजार कर रहे हैं। आ रही हूँ, दे रही हूँ खाना, थोड़ी देर सब्र तो कर लो ना, बनाने में बहुत देर लगती है। ranochidiya बेचारी सारा बचा हुआ खाना अपने बच्चों के पास ले जाती है। अरे माँ, बस इतना सा खाना, क्या इतने से खाने में हमारा पेट भर जाएगा? हाँ बेटा, खाकर तो देखो, मिल बांट कर खाने से खाने में बरकत होती है। ठीक है माँ। फिर दोनों बच्चे पेट भरकर खाना खा लेते हैं। माँ, हमने खाना तो खा लिया, अब हमें पैसे दे दे, हम दोनों ने चीज़ भी लेनी है। अरे बेटा, चीज़ का क्या करना है, चीज़ खाकर तुम्हारा पेट खराब हो जाता है, अब खाना खा लिया ना।
माँ, हमें पैसे दे दें, सब बच्चे पैसे लेते हैं। अच्छा, मैं देखती हूँ, अगर रखे होंगे तो ला दूंगी तुम्हें पैसे। फिर rano chidiya जल्दी से अपने कमरे में जाती है और थोड़े से पैसे rano chidiya के पास बाकी रह जाते हैं। अरे ये पैसे तो बहुत ही कम है और बच्चे भी जिद कर रहे हैं।
मम्मा जल्दी से पैसे दे दो, देखो दुकान बंद हो जाएगी, आप हमेशा इतनी ही देर लगा देती हैं।
आ रही हूँ, थोड़ी देर सब्र तो करो, सब्र नाम की कोई चीज़ भी नहीं है तुम में। फिर rano chidiya अपने सारे पैसे अपने दोनों बच्चों को दे देती है और बच्चे पैसे लेकर चीज़ लेने के लिए चले जाते हैं। आज तो घर में खाना भी ख़त्म हो गया और पैसे भी, पता नहीं हमारा गुजारा आगे कैसे होगा।
चिंटू भाई, दुकान पर मिठाई आई हुई है और मुझे मिठाई बहुत ज़्यादा पसंद है, मैं तो अपने सब पैसों की मिठाई ही खरीद लूँगी। अरे गुड़िया, तुम कितनी बेवकूफ़ हो, जब जंगल में किसी के यहाँ बेटा पैदा होता है वो मिठाई बांटते हैं ना, तो तुम अपने पैसे क्यों ज़ाया कर रही हो मिठाई खाने पर? हाँ, ये तो मैंने सोचा ही नहीं, चलो मैं समोसे ले लूँगी। अरे गुड़िया, हम दोनों बहन भाई अपने पैसे मिलाकर पिज़्ज़ा खा लेते हैं, पिज़्ज़ा बहुत ज़्यादा लजीज होता है। पिज़्ज़ा ये किस चीज़ का नाम है भैया, अब तो मैं पिज़्ज़ा ज़रूर खाऊंगी।
फिर चिंटू और गुड़िया अपने पैसे मिलाकर पिज़्ज़े वाली दुकान पर चले जाते हैं।
अरे भैया, ये तो बहुत बड़ी सारी दुकान है, क्या हमारे पास इतने ज़्यादा पैसे होंगे, ये हमें अंदर आने दे देंगे? हाँ हाँ, देखो हम दोनों के पैसे मिलाने से सौ रुपये तो हो ही गए हैं, अब हम जल्दी से जाते हैं और पिज़्ज़ा खा लेते हैं।
बंटी वेटर के पास पिज़्ज़े का ऑर्डर देने के लिए चला जाता है और गुड़िया वहां पर एक सीट पर जाकर बैठ जाती है।
अरे सर, मुझे पिज़्ज़ा चाहिए था, आपके यहाँ कितने रुपए तक का पिज़्ज़ा मिल जाता है?
बच्चे, तुम अकेले पिज़्ज़ा खाने के लिए आए हो, क्या तुम्हारे पास इतने पैसे हैं?
हाँ अंकल, मैंने और मेरी बहन ने पैसे जमा किए हैं, अब हम दोनों मिलकर पिज़्ज़ा खाएंगे।
तो एक पिज़्ज़ा हम चार सौ रुपये का देते हैं, अगर आपके पास चार सौ रुपये हैं तो मुझे दे दें, मैं आपके लिए पिज़्ज़ा उठाकर ले आता हूँ।
चार सौ रुपये? इतने ज़्यादा पैसे, क्या आप लोग पागल हैं?
अरे बच्चे, मैं तुमसे बड़ा हूँ, थोड़ी तो तमीज़ करो, मुझे पागल क्यों कह रहे हो?
अंकल, चार सौ रुपये का पिज़्ज़ा नहीं आता, वो तो एक रोटी होती है, उस पर कुछ चीज़ें लगी होती हैं, मैं आपसे चार सौ रुपये का पिज़्ज़ा नहीं खरीदूंगा।
तो मत खरीदो, मैं तुम्हारे पाँव पकड़ रहा हूँ, अब यहाँ से दफा हो जाओ।
सर, क्या आपके पास सौ रुपये वाला पिज़्ज़ा होगा? अगर सौ रुपये वाला है तो दे दें।
नहीं है मेरे पास सौ रुपये वाला पिज़्ज़ा, अगर तुमने मेरा दिमाग और ज़्यादा ख़राब किया तो यहाँ के सारे बर्तन तुमसे ही धुलवाऊंगा मैं।
अच्छा माफ करना, मैं जा रहा हूँ अपनी बहन को यहाँ से लेकर। चिंटू गुड़िया के पास जाता है। गुड़िया टेबल पर बैठी पिज्जा आने का इंतजार कर रही थी।
अरे भाई, आप पिज़्ज़ा क्यों नहीं लेकर आए? इतनी देर हो गई, मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ आज। यहाँ पर कोई पिज़्ज़ा नहीं मिलने वाला हमें, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा गरीब हैं, हमारे पास पैसे भी बहुत ज़्यादा कम हैं। क्या मतलब? आपने कहा था ना सौ रुपये में पिज़्ज़ा आ जाता है, और सौ रुपये तो बहुत ज़्यादा होते हैं ना। सौ रुपये हमारे लिए बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन ये लोग इस बात को नहीं समझते।
फिर चिंटू और गुड़िया दुकान से निकलकर बाहर आ जाते हैं।
अरे भाई, अब क्या करें, मुझे बहुत ज़्यादा भूख लग रही है। गुड़िया, हमारे पास एक आइडिया है, अगर हम पिज़्ज़े का सामान अपने घर ले जाएं और मम्मा को कहें वो हमें पिज़्ज़ा बना कर दे दे तो हमारे तो मज़े ही हो जाएंगे। हाँ हाँ भैया, आप तो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, तो जाएं और सारा सामान लेकर आए ना।
फिर चिंटू जल्दी जल्दी सामान वाली दुकान पर जाता है और वहां से पिज़्ज़ा के लिए बहुत सा सामान खरीद लेता है।
अरे ये पिज़्ज़ा का सारा सामान तो हो गया, अब मुर्गी का गोश्त भी तो लेकर जाना है जो पिज़्ज़े के ऊपर लगाया जाएगा।
थोड़ी ही दूर मुर्गी का गोश्त भी बिक रहा था।
अरे अंकल, आपके पास कितने रुपए का गोश्त होगा?
बेटा, तुमने सौ का खरीदना है, हजार का खरीदना है, दस हजार का खरीदना है, जितने का भी खरीदना है मुझे बताओ।
अंकल, मेरे पास बस बीस रुपए बचे हैं, क्या आप मुझे मुर्गी का थोड़ा सा गोश्त दे देंगे?
क्या बच्चे मजाक करते हो, मुर्गी का गोश्त बीस रुपए में, तुम्हें शर्म नहीं आती?
अंकल, मैं बहुत ज़्यादा शर्मा रहा हूँ बीस रुपए का गोश्त लेते हुए। आप बराए मेहरबानी मुझे थोड़ा सा गोश्त दे दें, हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
पहले मुझे बताओ इस गोश्त का क्या बनाओगे, हो सकता है मैं तुम्हारी मदद भी करूं।
अंकल, हम अपनी मम्मा से पिज़्ज़ा बनवा कर खाने वाले हैं, पिज़्ज़ा बहुत ज़्यादा मज़े का होता है।
हाँ हाँ, मैंने भी खाया हुआ है। बेटा, मैं तुम्हें ज़्यादा सारा गोश्त देता हूँ, लेकिन मेरी एक बात याद रखना, अगर पिज़्ज़ा बने तो मेरे लिए ज़रूर लेकर आना।
तो क्या आप हमसे पैसे नहीं लेंगे इसके?
आ, अगर तुम्हारा पिज़्ज़ा मज़े का हुआ तो मैं तुमसे कोई पैसे नहीं लूँगा, लेकिन अगर ना मज़े का हुआ तो मेरे सारे पैसे तुम्हें वापस करना होंगे।
ठीक है अंकल, वैसे भी मेरी मम्मा के हाथों में बहुत ज़्यादा जायका है।
फिर दुकानदार सारा गोश्त पैक कर देता है और चिंटू जल्दी जल्दी अपने घर वापस चला जाता है।
गुड़िया, कहाँ हो तुम? जल्दी से बाहर आओ, देखो मैं सारा सामान लेकर आ गया हूँ। अच्छा भैया, लेकिन मैंने मम्मा को अभी तक नहीं बताया कि हम उनसे पिज़्ज़ा बनवाने वाले हैं, आप खुद ही जाकर बता देना।
अच्छा चलो ठीक है, मैं ही जा रहा हूँ ये सारा सामान लेकर। उम्मीद करता हूँ मम्मा इनकार नहीं करेंगी। फिर चिंटू जल्दी से ranochidiya के पास चला जाता है। ranochidiya कपड़े सिलाई कर रही थी।
मम्मा, आपसे एक गुजारिश लेकर आया हूँ, क्या आप मेरी बात मानेंगी?
हाँ हाँ बताओ बेटा, क्या काम है मुझसे? लेकिन उससे पहले ये बात बताओ, तुम बाहर क्या चीज़ लेकर आए हो?
माँ, मैंने पिज़्ज़ा बनवाना है आपसे। आप बहुत लजीज खाना बनाती हैं तो मैंने सोचा आप पिज़्ज़ा भी बहुत अच्छा बनाएंगी।
अरे बेटा, मुझे पिज़्ज़ा नहीं बनाना आता और वैसे भी अभी मैं काम कर रही हूँ, इस सिलाई के कपड़े भी वापस करके आने हैं मुझे।
माँ, बस एक बार, एक बार पिज़्ज़ा बनाकर तो देखें, बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा।
नहीं नहीं नहीं, मैंने कहा अभी मैं बहुत ज़्यादा मसरूफ़ हूँ, जब मैं फारिग हो जाऊंगी तब तुम्हारे सारे काम करूँगी मैं। बेचारा चिंटू उदास हो जाता है और गुड़िया के पास जाकर बैठ जाता है।
अरे भैया, मम्मा तो मानी ही नहीं, मुझे लग रहा था मम्मा आज बहुत ज़्यादा गुस्से में है। नहीं गुड़िया, हमारी मम्मा हम पर कभी भी कोई गुस्सा नहीं करती, मुझे लगता है कोई और ही बात होगी। क्या बात, ऐसा क्या है? क्या घर में खाना ख़त्म हो गया है? हाँ, खाने से याद आया, मैंने मम्मा को खाना खाते तो देखा ही नहीं, लगता है उन्हें बहुत तेज़ भूख लगी हुई है। तो भैया, हमें मम्मा की भूख को ख़त्म करना होगा, मम्मा को खाना बनाकर देना होगा। चलो गुड़िया, हम दोनों कोशिश करते हैं और पिज़्ज़ा बनाकर देखते हैं। उम्मीद करता हूँ हमारा बनाया हुआ पिज़्ज़ा बहुत अच्छा बनेगा। ठीक है भैया, वैसे भी कोशिश करने में क्या जाता है, जैसे भी बनेगा हम लोग तो खा ही लेंगे ना।
फिर दोनों बच्चे पिज़्ज़ा बनाने के लिए किचन में चले जाते हैं और वहाँ बंटी नौकरी की तलाश में यहाँ वहाँ फिर रहा था।
मुझे नहीं लगता तुम गरीब होगे, तुम्हारी शक्ल तो अमीरों जैसी लगती है। अरे बॉस, अगर किसी के पास काम ना हो तो अमीर भी गरीब हो जाता है। हर किसी को पैसे की ज़रूरत होती है। आप मुझे अपने पास नौकरी के लिए रख लेना। अच्छा, मैं तुम्हें रख तो लूँगा, लेकिन सारा दिन तुम्हें मेरे पास रहना होगा और काम करते रहना होगा। ठीक है बॉस, लेकिन मेरी तनख्वाह तो बता दें, कितने रुपए देने वाले हैं आप मुझे? एक महीने में एक हज़ार रुपये दूंगा मैं तुम्हें, अगर मंजूर है तो मुझे बताओ। एक हज़ार? अच्छा चलो ठीक है। वैसे नौकरी तो बताओ, क्या नौकरी करवानी है आपने मुझसे? तुम यहाँ पर लोगों के जूते पॉलिश किया करोगे, क्योंकि मैं जूते पॉलिश करने वाले एक अमीर शख्स को ढूंढ रहा था।
मैं ऐसा काम कभी भी नहीं करूंगा, मैं लोगों के जूते पॉलिश नहीं करूंगा, अब मैं इतना भी गरीब नहीं हूँ। तुम्हें तो मेरा शुक्रगुजार होना चाहिए था, मैंने तुम्हें नौकरी दी है, लेकिन अब तुम यहाँ से चले जाओ, मैं तुम्हें अपने पास नहीं रख सकता। मुझे भी ऐसी नौकरी बिल्कुल भी नहीं करनी।
फिर बंटी अपने घर वापस आ जाता है।
अरे रानो, आज एक नौकरी मिली तो जूते पॉलिश करने वाले की नौकरी, क्या मैं इतना गिरा हुआ लगता हूँ?
अरे नहीं बंटी, आपने नौकरी ऐसी कभी भी नहीं करनी। अब हम इतने भी गरीब नहीं हैं कि लोगों के जूते पॉलिश करते फिरें।
हाँ हाँ रानो, मैं भी बॉस से यही कहकर आया हूँ कि मैं इतना भी गरीब नहीं हूँ कि अब उनके जूते पॉलिश करूँ।
अभी ranochidiya और बंटी बातें कर ही रहे थे कि दोनों बच्चे लजीज पिज़्ज़ा तैयार करके उनके पास ले आते हैं।
अम्मी अब्बू, ये देखो, ये कितना लजीज है और बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है।
अरे बेटा, ये क्या चीज़ है? तुम लोग इतनी अजीब सी चीज़ क्यों लेकर आए हो हमारे पास?
अब्बू, इसे पिज़्ज़ा कहते हैं, ये अभी अभी आया है, आप खाकर बताएं कैसा है।
अच्छा, पिज़्ज़ा ऐसा होता है, मैंने आज से पहले कभी भी पिज़्ज़ा नहीं देखा था।
अच्छा, ये होता है पिज़्ज़ा, इसे कह रहे थे बना दो बेटा, ये तो मुझे बनाना ही नहीं आता था, शुक्र है तुम लोगों ने मुझसे नहीं बनवाया।
तो मम्मा, आप खुद ही कह रही थी बना दूंगी बना दूंगी, हमें लगा आपको बनाना आता होगा।
बेटा, मैंने आज तक पिज़्ज़ा देखा ही नहीं था, लेकिन अब देख लिया है, अब हम इसे खाएंगे भी। फिर ranochidiya, गुड़िया, बंटी और चिंटू सब लोग मिलकर पिज़्ज़ा खाते हैं। पिज़्ज़ा बहुत ही ज़्यादा लजीज होता है।
अरे वाह वाह, कितना लजीज पिज़्ज़ा है, मज़ा ही आ गया है।
सच में अब्बू, आपको पसंद आया है ये पिज़्ज़ा?
अरे बेटा, ये तो तुम्हारी मम्मा के हाथों से भी ज़्यादा अच्छा बनाया हुआ पिज़्ज़ा है, मुझे ये बहुत ज़्यादा पसंद आया है।
और बेटा, मुझे ये पिज़्ज़ा बहुत पसंद आया, बहुत अच्छा है ये, मुझसे भी ज़्यादा अच्छी तो चीज़ें तुम ही बना लेते हो।
शुक्रिया मम्मा, आप लोगों ने हमारी हौसला अफजाई की है, अब तो हम हर रोज़ पिज़्ज़ा ही बनाया करेंगे।
अरे बेटा, हर रोज़ पिज़्ज़ा खाना ठीक नहीं होता, इससे हम लोग मोटे-मोटे हो जाएंगे।
ये तो और भी ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा ना अब्बू, आप ही तो हमें कहते हैं मोटे हो जाओ मोटे हो जाओ, फिर हम ये पिज़्ज़ा खाएंगे और मोटे मोटे हो जाएंगे ना।
मैं ऐसे वाले मोटे की बात नहीं करता, ये तुम लोगों को बीमारियों का शिकार बना देगा। मैं असल गिज़ा की बात करता हूँ।
ठीक है अब्बू, हम ऐसा ही करेंगे। हम कुछ दिनों बाद पिज़्ज़ा बनाकर खा लिया करेंगे। और मेरे दिमाग में भी एक ख्याल आया है, वैसे भी हमारे पास तो कोई काम होता ही नहीं, क्यों ना हम पिज़्ज़ा बनाकर बेचना शुरू कर दें।
हाँ, ये प्लान तो बहुत अच्छा है। जंगल में बहुत कम परिंदे पिज़्ज़ा बनाते हैं और वैसे भी यहाँ पर तो कोई बनाता ही नहीं है।
तो ठीक है ना, आज से तय हुआ, हम लोग पिज़्ज़े की एक बड़ी सी दुकान खोलेंगे।
इसके लिए पैसे भी ज़रूरी हैं। पैसे कहाँ से आएंगे? हमारे पास इतने पैसे नहीं हैं।
अभी घर में बनाएंगे, बाद में बड़ी सी दुकान खोलेंगे, जो मुनाफा होगा उसके पैसों से। फिर अगले दिन सब लोग मिलकर एक बड़ा सा पिज़्ज़ा बना लेते हैं और जंगल के तमाम परिंदों को अपनी दावत में बुला लेते हैं।
तो दोस्तों, आप लोगों का हमारी दावत में आने का बहुत बहुत शुक्रिया। अब हम पिज़्ज़े की एक बड़ी सी दुकान खोलने वाले हैं। आप सब अपनी अपनी राय दें हमें।
हमें ये पिज़्ज़ा बहुत पसंद आया। ये पिज़्ज़े की दुकान बहुत अच्छी चलने वाली है। हम सब बहुत खुश हैं कि आप लोग पिज़्ज़े के लिए एक दुकान भी खोल रहे हैं।
तो आज से तय रहा, हम लोग पिज़्ज़ा बेचा करेंगे और आप सब हमारी मदद किया करना पिज़्ज़ा खरीद खरीद कर।
फिर इस तरह ranochidiya के घर वालों की तमाम परेशानी दूर हो जाती है। उनके पिज़्ज़ा की दुकान बहुत अच्छी चलने लग जाती है। बकरा ईद आने वाली थी और सब परिंदे ईद के लिए बड़े-बड़े जानवर खरीदने बकरा मंडी जा रहे थे। चिंटू, आज मैं अपने अब्बू के साथ बकरा मंडी गया था। मैंने देखा है वहाँ पर बहुत बड़े-बड़े बकरे हैं। अरे यार, मुझे भी अपने साथ ले जाते, मेरा बहुत दिल करता है बकरा मंडी जाने को। हाँ हाँ, अगली बार जब जानवर खरीदने के लिए जाएंगे तो मैं अपने साथ लेकर जाएंगे। अभी वहाँ पर बहुत ज़्यादा रश था। वैसे तुम लोग इस बार क्या जानवर लोगे ज़िबा करने के लिए? मेरे अब्बू ने कहा है हम लोग बकरा लेंगे, मुझे बकरा बहुत पसंद है। अभी पैसों का इंतज़ाम हो जाए फिर हम बकरा खरीदने के लिए भी जाएंगे। मैं भी बकरा खरीद कर लेकर आऊँगा। मैं अपने अब्बू से बात कर लेता हूँ, देखता हूँ वो मुझे पैसे देंगे तो मैं भी बकरा लेकर आऊँगा फिर। ठीक है, फिर हमारे साथ ही चलना। वैसे भी हमने रेट बनवाया हुआ है बकरा कितने का है, तो तुम्हें भी लेकर दे देंगे अपने साथ ही।
चिंटू जल्दी से अपने घर जाता है।
माँ, अब्बू को बुलाएं ना, अब्बू कहाँ हैं, जल्दी से बुलाएं।
अरे बेटा, क्या हो गया? तुम इतनी जल्दी में क्यों हो? तुम्हें अपने अब्बू से क्या काम पड़ गया अब?
माँ, सब परिंदे बकरा ईद के लिए जानवर खरीदने जा रहे हैं और मैं ही नहीं जा रहा। मुझे भी पैसे दो, मैं भी बकरा खरीद कर आऊँगा।
उधर बंटी बैंक से पैसे निकलवाने के बाद जब अपने घर वापस आ रहा था तो रास्ते में उसे डाकुओं ने लूट लिया।
अबे ओ, जो तेरे पास है सब कुछ यहाँ पर रख दे, वरना आज तेरी जान जाएगी मेरे हाथों। ये मेरे बहुत कीमती पैसे हैं, मैंने कुर्बानी के लिए जमा किए हुए हैं, तुम लोग मेरे पैसे मत लेकर जाओ ना। चुपचाप देते हो या तुम्हें जान से मारूं? वैसे तुम्हें बहुत सख्त गुनाह होगा, अल्लाह ताला की राह में मैं जानवर कुर्बान करने के लिए पैसे लेकर जा रहा हूँ। लगता है तुम ऐसे नहीं मानोगे, तुम्हें जान से मारना होगा।
बंटी पैसे बचाने की बहुत ज़्यादा कोशिश करता है, लेकिन डाकू बंटी से पैसे छीनने के बाद वहां से भाग जाता है।
लुट गया मैं, बर्बाद हो गया, मेरे सारे ईद के पैसे ख़त्म हो गए। ये डाकू पता नहीं ऐसा क्यों करते हैं।
उदास होकर बंटी अपने घर वापस आ जाता है। आ गए आप, पैसे लेकर आए हैं ना?
कैसे पैसे? सारे पैसे डाकू लूट कर ले गया मुझसे। अब मैं क्या करूँगा? कुर्बानी पर कौन सा जानवर ज़िबा करवाऊंगा मैं?
अब क्या होगा? चिंटू कब से जिद कर रहा था अब्बू आएंगे तो जानवर लेने के लिए जाएंगे, अब मैं उसे क्या जवाब दूंगी?
मैं भी कुछ नहीं कर सकता, मैं क्या करूं? मेरे सारे पैसे मेरे हाथों से चले गए हैं, मुझे बहुत बड़ा सदमा लगा हुआ है इस वक्त।
थोड़ी ही देर में चिंटू बंटी के पास आता है।
अब्बू पैसे लेकर आए हैं ना, चलो जानवर लेने के लिए चलते हैं। काफ़ी देर से आपका इंतज़ार कर रहा हूँ और आप अब आए हैं।
बेटा, इस साल हम लोग जानवर नहीं ले सकते, हमारे पास इतने पैसे नहीं हैं।
अब्बू आप ये क्या कह रहे हैं? हर साल हम कुर्बानी करते हैं, इस साल भी करेंगे। आपके पास पैसे होते हैं, जल्दी चले ना मेरे साथ।
नहीं है बेटा पैसे, सारे पैसे डाकू लूट कर ले गया मुझसे, मैं क्या करूं अब?
मैं भी कुछ नहीं कर सकता, मुझे भी बकरा लेना है। सब लोग बकरा लेकर आएंगे, मैंने भी लेना है। कहीं से भी पैसे लेकर आए आप।
चलो मैं देखता हूँ, तुम अभी कुछ दिन तो सब्र करो, अभी ईद आई नहीं है, अभी काफ़ी दिन बाकी हैं ईद आने में।
चिंटू उदास होकर घर से बाहर चला जाता है।
अब्बू हमेशा मेरे साथ ऐसा करते हैं। पिछली बार मुझे सफ़ेद बकरा पसंद आया तो अब्बू ने काला ले लिया। अब कहते हैं पैसे नहीं है, पता नहीं क्या चाहते हैं वो।
चिंटू गुस्से में बैठा हुआ था कि वहां पर जग्गू आ जाता है।
चिंटू, हम बकरा मंडी जा रहे हैं, तुमने चलना है तो जल्दी जल्दी चलो ना। क्या करूँगा जाकर, हमने तो कोई बकरा खरीदना ही नहीं है। अरे यार चलो तो बहुत मज़ा आएगा, इतने बड़े बड़े बकरे हैं वहाँ पर, बहुत खूबसूरत जानवर भी हैं। हाँ हाँ चलो फिर मैं भी देख कर आ जाता हूँ जानवर।
जग्गू और चिंटू कालू कौवे के साथ जानवर देखने के लिए बकरा मंडी चले जाते हैं।
चलो बच्चों, तुम दोनों यहाँ पर खड़े रहो, मैं जानवर देख कर आता हूँ, जो पसंद आएगा आज ही उसे घर ले जाएंगे।
ठीक है अब्बू, हम बाकी जानवरों को देख लेते हैं।
चिंटू सारी बकरा मंडी में देखता है तो उसे सब जानवर बहुत ज़्यादा खूबसूरत नजर आ रहे थे।
हाँ भाई बता, कैसे जानवर हैं, अच्छे हैं ना? अच्छे नहीं, बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, मुझे ये सब जानवर पसंद है, लेकिन हमारे पास इतने पैसे नहीं हैं कि हम जानवर खरीद सकें। अच्छा चलो मेरे साथ खेल लिया करना, अभी क्या बकरा ईद आ गई है, जो हम बकरा खरीदेंगे उसे मैं घास खिलाऊंगा, तुम भी मेरे साथ खिला दिया करना ना। अरे तुम कितने अच्छे दोस्त हो, तुम जैसा दोस्त मिलना मेरी खुशनसीबी है। ठीक है ठीक है, देखो अब्बू आ रहे हैं, मुझे लगता है उन्होंने जानवर खरीद लिया है।
चलो बच्चों, एक बकरा खरीद लिया है, बहुत तेज़ गर्मी है वैसे, अब घर वापस चलते हैं।
बकरे को रिक्शे में लाद कर कालू कौवे के घर छोड़ दिया जाता है।
अब इस बकरे का खूब अच्छे तरीके से ध्यान रखना है जग्गू, ये हमारा मेहमान है कुछ दिनों के लिए।
हाँ अब्बू, मैं इस बकरे का ज़रूर ध्यान रखूंगा, ये मेरा पसंदीदा बकरा है ना। चलो दोस्त, अब मैं अपने घर जाता हूँ खाना खाने के लिए, फिर थोड़ी देर बाद आऊँगा, हम बकरे को भी खाना खिला देंगे।
चिंटू अपनी मम्मा ranochidiya के पास चला जाता है।
माँ, आप लोग कैसे हैं? मुझे बकरा नहीं दिलवा सकते, जग्गू ने नया बकरा खरीद लिया है, आज वो बहुत ज़्यादा खुश है।
बेटा, तुम्हारे अब्बू के सारे पैसे चोरी हो गए हैं, वरना तुम्हारे अब्बू भी बकरा लेकर आते। तुम इस बात को क्यों नहीं समझते?
मुझे नहीं पता, सब बच्चों को शौक होता है बकरा लेने का, पैसे चोरी हो गए तो मेरा क्या कसूर है, अब्बू ने खुद ही चोरी करवाए हैं ना।
बेटा ऐसा मत कहो, तुम्हारे अब्बू बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं हमें पालने के लिए, और तुम हो के एक बकरे के पैसे चोरी हो गए तो अपने अब्बू को कुछ कुछ कह रहे हो। अंदर बैठा बंटी बहुत ज़्यादा उदास हो जाता है।
अल्लाह ताला, ये कैसा इम्तिहान है, मैं अपने बेटे के लिए बकरा लेकर आना चाहता था, लेकिन मेरे पैसे चोरी हो गए हैं।
थोड़ी ही देर में ranochidiya के पास उसकी अम्मी की कॉल आ जाती है।
बेटी कैसी हो तुम, इतने दिन हो गए कोई बात ही नहीं की तुमने मुझसे।
हाँ माँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बकरा ईद आने वाली है, बस उसी की तैयारियाँ कर रहे थे।
क्या जानवर लिया है तुम लोगों ने ज़िबा करवाने के लिए?
अब तक तो कुछ भी नहीं लिया, बंटी के सारे पैसे डाकू लूट कर ले गए हैं।
अच्छा, क्या ऐसा हुआ है? क्या तुम्हें पैसों की ज़रूरत है तो मैं पैसे भेज देती हूँ।
नहीं माँ, मुझे ज़रूरत नहीं है, बंटी खुद ही कुछ कर लेंगे ना।
और चिंटू कैसा है? उसने इतने दिन हो गए अपनी नानी से कोई बात ही नहीं की।
ठीक है चिंटू, लेकिन बहुत ज़्यादा बदतमीज़ हो गया है, ना अपनी माँ का लिहाज करता है ना अपने बाप का, जो जुबान में आता है बोल देता है बस। बेटी उसे समझाओ, अभी वो बहुत छोटा है, आगे आगे बड़ा होगा तो तुमसे और भी ज़्यादा जुबान चलाएगा वो। माँ किसी की नहीं सुनता, ना अपने अब्बू की सुनता है ना मेरी सुनता है, पता नहीं क्या चाहता है वो। ऐसे करो तुम उसे मेरे पास भेज दो, मैं उसे समझा दूंगी, कुछ दिन अपने पास रखूंगी, उसका माहौल भी बदल जाएगा। माँ आप ऐसा करें ना, बकरा ईद पर हमारे पास आ जाएं, इतना अरसा हो गया आपने कभी भी बकरा ईद मेरे साथ नहीं मनाई। अच्छा चलो मैं ही आ जाऊंगी, वैसे तुम्हें घर में बहुत काम होगा, तुम्हारी मदद भी करवा दिया करूंगी मैं। अभी rano chidiya अपनी अम्मी से बातें कर ही रही थी कि बाहर गोरी कौवी आ जाती है।
चिड़िया दरवाज़ा खोलो जल्दी से, मेरी बात तो सुनो ना।
माँ बाहर गोरी कौवी आई हुई है, मैं आपसे बाद में बात करती हूँ ना। ठीक है ठीक है, अब बहुत जल्द मैं तुम्हारे साथ होंगी तुम्हारे घर में।
आ जाओ गोरी बहन, दरवाज़ा खुला है, इतनी देर हो गई आप बाहर खड़ी हुई हैं। हाँ भाई रानो, बताओ बकरा ईद के लिए कोई जानवर खरीदा या नहीं खरीदा? नहीं खरीदा, चिंटू के पापा के सारे पैसे चोरी हो गए हैं। हाँ भाई, हालात तो बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए हैं, हर किसी को अपने पैसों की हिफाजत करनी पड़ती है, जानवरों की हिफाजत करनी पड़ती है, कोई किसी को नहीं छोड़ता है। बहन आप अपने बकरे का खूब अच्छे तरीके से ध्यान रखना, क्योंकि वो अल्लाह की राह में कुर्बान होने के लिए आया है ना। हाँ हाँ बिल्कुल, मैं तो अपने बकरे का खूब अच्छे तरीके से ध्यान रख रही हूँ। जग्गू तो वहाँ से आगे पीछे जा ही नहीं रहा, वहीं बैठा है कि बकरे को कुछ हो ना जाए। एक बात याद रखना, बकरे को कुछ ज़्यादा मत खिला देना कि उसका पेट ही फूल जाए। हाँ हाँ मुझे मालूम है।
अभी rano chidiya और गोरी कौवी आपस में बातें कर ही रही थी कि घर के बाहर चिंटू और जग्गू की लड़ाई हो जाती है।
तुम मेरे बकरे को हाथ मत लगाओ, मेरा बकरा खराब हो जाएगा। क्यों ना लगाऊं, ये तो एक जानवर है, इसे कुछ भी नहीं होगा, मुझे भी प्यार करने दो ना इसे। अपने अब्बू से कहो ना बकरा ले दे, बकरा लेने की औकात नहीं है तुम्हारे और मेरे बकरे को हाथ लगाते हो आकर। बस इस बार नहीं आया बकरा हमारे घर, वरना पिछली बार तुम मेरा बकरा लेकर कितनी दूर दूर गए थे ना। पिछली साल की बात पिछले साल के साथ गई, इस साल महंगाई बहुत ज्यादा हो गई है, बकरा भी मेरा है, तुम इसे हाथ मत लगाओ। पहली बात तो ये, हाथ तो इंसान लगाते हैं, मैं तो अपना पंख लगा रहा हूँ इसे। मैं तेरा पंख तोड़कर फेंक दूंगा, अपने पंख को साइड पर कर।
बकरा दोनों की लड़ाई सुनकर बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है। अरे मैं क्या करूं, ये दोनों तो आपस में लड़ने लग गए हैं, इन्हें मेरी बोली भी समझ में नहीं आएगी। अब मैं क्या करूं पता नहीं, मेरा दिमाग।